स्टूडेंट क्लास सेवेंथ maths का क्वेश्चन पेपर है common annual school examination twenty two twenty three session का। तो इसका हम सोल्यूशन करने जा रहे हैं। तो जिन बच्चों का ये एग्जाम हुआ है अपने आंसर्स चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये आपका क्वेश्चन पेपर है। इसका सेक्शन ए का फर्स्ट क्वेश्चन आया था, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे वन टू एट। तो कमेंट करके बताइएगा एग्जाम कैसा गया। तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। What number to be added in minus seven so that sum becomes fourteen. Minus seven में क्या ऐड करें कि सम फोर्टीन हो जाए। तो ये तो सिंपल ही क्वेश्चन था। तो कैसे करना था इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो देखिए माइनस सेवन में प्लस एक्स, मान लीजिए एक्स प्लस किया हमने तो कितना मिला हमें, फोर्टीन मिला। तो एक्स निकालना है तो ये माइनस सेवन इधर जाएगा तो प्लस सेवन हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी वन आंसर आएगा। इसका आंसर है आपका option number D, twenty one answer. ठीक है, तो डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number second. Komal threw a dice ten times and the number appeared are as below, which number occurs maximum times. तो कोमल ने एक डाई थ्रो की टेन टाइम्स और पूछा क्या है कि कौन सा नंबर है जो मैक्सिमम टाइम आया है। तो देखो यहाँ पे थ्री आपका कितनी बार आया है, वन टू थ्री बार आया है, और जो टू है वन टू टू बार आया है, और सिक्स भी टू बार आया है, यानी कि थ्री सबसे ज़्यादा बार आया है ना, वन टू थ्री टाइम्स आया है, तो यानी थ्री इसका आंसर होना था। मैक्सिमम टाइम पूछा था तो इसका आंसर कितना है, थ्री। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। किस किस बच्चे ने ये ऑप्शन टिक किया है आ, कमेंट करके ज़रूर बताना। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। इस seventeen divide by x equals to minus one, आपको एक्स फाइंड करना था, ये डिवाइड है। तो देखो डिवाइड को हम ऐसे लिख सकते हैं ना, seventeen upon x equals to minus one. तो एक्स निकालना है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे वन लगा दो, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स तो इससे मल्टीप्लाई हो गया, माइनस एक्स हो जाएगा, और सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, और एक्स का जो नेगेटिव है इधर लग जाएगा, तो यानी कि माइनस सेवनटीन इसका आंसर है। तो माइनस सेवनटीन आपका सी ऑप्शन करेक्ट है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number four. Which of the following is an example of alternate angle in English alphabet. Alternate angles का एग्जाम्पल देना था, तो कोई भी पैरेलल लाइन में ट्रांसवर्सल लाइन अगर ऐसे काटे तो अल्टरनेट एंगल ऐसे बनते हैं ना, ये इधर तो ये इधर, तो यानी कि ऐसे करके जो बनते हैं ये करके, तो यानी जेड सिंबल किसका होता है, अल्टरनेट एंगल का, तो इसका जेड सी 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 जो है करेक्ट आंसर था। उसके बाद इसी में चॉइस का क्वेश्चन था, सप्लीमेंट्री एंगल पूछा था इस एंगल का, तो सप्लीमेंट्री एंगल निकालने के लिए इस इस एंगल को 180 से क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो 180 में से जब 60 को माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, 120 डिग्री। तो इसका आंसर 120 डिग्री, देखिए कौन से ऑप्शन में था, ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट था। सी ऑप्शन किस किस बच्चे ने लगाया, आंसर कर, कमेंट पे बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वैल्यू फाइंड करना था टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर टू की। तो इसमें देखिए, इसमें टू की पावर थ्री का मतलब टू को थ्री टाइम्स खोलना था, टू को थ्री टाइम खोलेंगे यानी टू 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 और फाइव को दो बार खोलना है, ठीक है। तो टू टू जा फोर टू जा एट हो जाएगा और इंटू ट्वेंटी फाइव और ये कितना आ जाएगा टू हंड्रेड। तो इसका आंसर टू हंड्रेड किस किस बच्चे का आया कमेंट करके बताना। तो इसका आंसर है टू हंड्रेड, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। एट हंड्रेड का फिफ्टीन परसेंट पूछा था आपसे, तो फिफ्टीन परसेंट ऑफ एट हंड्रेड कैसे सॉल्व करना था देखिए। तो एट हंड्रेड ऑफ है तो इंटू फिफ्टीन परसेंट है तो परसेंट हटता है तो वन बाई हंड्रेड, ये पहले भी आपको बताया गया था, परसेंट जब भी हटे तो वन बाई हंड्रेड। तो ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगी, तो फिफ्टीन एट जा कितना होता है वन ट्वेंटी होता है ना, तो वन ट्वेंटी इसका आंसर है ए ऑप्शन। तो ए ऑप्शन इसका टिक लगाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थ्री की पावर जीरो प्लस टू की पावर जीरो अपॉन टू। तो जब भी किसी की पावर जीरो हो, जब भी किसी नंबर की पावर जीरो होती है तो हम क्या लिखते हैं, जैसे थ्री की पावर जीरो है ना, तो जब भी किसी भी नंबर की एक्स की पावर जीरो है तो उसका आंसर वन होता है, कोई भी नंबर हो वो चाहे, तो इसका आंसर वन होगा, इसका आंसर भी वन होगा, अपॉन में टू है, यहाँ जीरो जीरो लगा, यहाँ थोड़ा ना लगा, तो ये तो एज इट इज़ आ जाएगा। तो वन वन ऐड करोगे तो टू और अपॉन में टू, तो टू से टू कैंसिल होकर वन आंसर आ जाएगा इसका। तो वन आंसर कौन से ऑप्शन में है इसका, ए ऑप्शन करेक्ट है, इसका वन आंसर ए ऑप्शन में है ना। आगे देखिए इसका चॉइस वाला क्वेश्चन था, थ्री बाई फाइव की पावर टू है और फिर डिवाइड थ्री बाई फाइव। तो देखो three by three by five पे एक पे तो टू है, इस पे कुछ नहीं है तो यानी वन लगा सकते हो। और जब बेस सेम हो तो एक्सपोनेंट के रूल क्या कहता है कि बेस को एक बार लिखो और पावर्स को क्या कर दो, डिवाइड है तो माइनस है ना, डिवाइड होता तो माइनस, इंटू होता तो प्लस हो जाता। तो अभी तो डिवाइड है तो ये माइनस हो जाएगी पावर, बेस एक ही बार लिखना है। तो ये two minus one one, one चाहे पावर लगाओ या मत लगाओ, तो थ्री बाई फाइव ही आपका आंसर आना था। तो इसका आंसर बी ऑप्शन करेक्ट होगा, तो बी ऑप्शन पे आपने टिक लगाना था इसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, सेवनटीन इंटू वन जीरो वन माइनस सेवेंटी एट की वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखिए इसमें सेवनटीन इंटू वन जीरो वन तो दिया है, बट सेवनटीन के साथ यहाँ कुछ नहीं दिया तो हमने अपनी तरफ से वन लगा दिया, ठीक है, इंटू में वन, क्योंकि वन की तो किसी से भी मल्टीप्लाई करोगे यही आंसर आएगा, तो हमने कुछ एक्स्ट्रा तो किया नहीं है, बस एक्स्ट्रा इंटू वन कर दिया। अब डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है कि जब दो नंबर मल्टीप्लाई में और दोनों में से सेम कॉमन नंबर हो तो वो बाहर ले लेते हैं। अब इसमें से अगर ये बाहर है तो ये बचेगा अंदर ब्रैकेट में, और फिर माइनस इसमें से ये बाहर है तो ये बचेगा अंदर वन, तो वन हंड्रेड वन में से वन को माइनस करोगे तो हंड्रेड, और फिर लास्ट में से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी एट हंड्रेड। तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगानी थी इसमें, तो डी इसका आंसर होगा, डी ऑप्शन। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। चॉइस वाला क्वेश्चन देखते हैं। Minus three, add minus three to two ten times. Minus three को दस बार प्लस करना है, तो आप minus three plus minus three plus minus three ऐसे ना करके माइनस थ्री को सीधा टेन से क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई। ठीक है, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री माइनस थ्री दस बार प्लस ना करने के बजाय हम सीधा दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आंसर कितना आएगा, माइनस थर्टी। तो माइनस थर्टी आपका डी ऑप्शन में होगा। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। किस किस बच्चे ने ये ऑप्शन लगाया है कमेंट करके बताइएगा। अब सेकंड और थर्ड क्वेश्चन आपका केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन था, तो इसका देखिए सबसे पहला क्वेश्चन सेकंड देखते हैं। तो रमनदीप अपने डेली रूटीन में कुछ हिस्सा तो स्टडी को देता है वन थर्ड, और वन सिक्स वो प्लेइंग को देता है, वन फोर्थ पार्ट वो स्लीपिंग को देता है, और बचा हुआ पार्ट वो रूटीन वर्क को देता है। तो आपको पता है एक दिन में टोटल ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, है ना। तो नंबर ऑफ आवर्स स्टडी में कितने जाएंगे, अगर ट्वेंटी फोर आवर्स है टोटल, तो वन थर्ड पार्ट कहा है ना इन्होंने क्वेश्चन में, वन थर्ड पार्ट स्टडी को है, तो वन थर्ड ट्वेंटी फोर का निकाल लेंगे, तो नंबर ऑफ आवर्स स्टडी के निकल जाएंगे। ये पार्ट में दिया था तो आपको इसको नंबर एग्जैक्ट नंबर में निकालना था, तो ट्वेंटी फोर का वन थर्ड है ना, तो एट आवर्स आ जाएगा। सेम ऐसी प्लेइंग को वन सिक्स पार्ट दिया उसने, तो ट्वेंटी फोर से उसको मल्टीप्लाई करके इसके एग्जैक्ट नंबर ऑफ आवर्स आ जाएंगे फोर आवर्स। स्लीपिंग में उसने वन फोर्थ टाइम दिया, तो वन फोर्थ किसका, ट्वेंटी फोर का टोटल डे का ना, आ, तो ये सिक्स आवर्स आ जाएगा। और बचा हुआ डेली रूटीन वर्क को दे दिया, तो टोटल ट्वेंटी फोर होते हैं, उसमें से इन तीनों का प्लस करके क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, यानी एटीन आवर्स उसके खर्च हो गए ना, तो बचे कितने, सिक्स आवर्स। तो ये करके हमने पहले ये सारे आवर्स निकाल लिए। अब हम क्वेश्चंस के आंसर देंगे। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन आपको था कि total time for playing and sleeping, playing और स्लीपिंग में उसका कितना टाइम खर्च हुआ। तो प्लेइंग उसके कितने था, प्लेइंग में कितना खर्च हुआ था, फोर आवर, और स्लीपिंग में कितना खर्च हुआ था, सिक्स आवर्स। तो प्लस करेंगे तो टेन आवर्स आ जाएगा ना, तो four plus six ten hours, ten hours आपका ए ऑप्शन में है। <coughs> तो टेन आवर्स आपका ए ऑप्शन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था, what is the difference between the time in hours for studying and sleeping. Study और स्लीपिंग में कितना डिफरेंस है। तो स्टडिंग कितने घंटे की थी उसने, हमने निकाले थे ना सारे घंटे, तो स्टडी में कितना टाइम लगा था इसका, एट आवर्स, और स्लीपिंग में कितना लगा था, सिक्स आवर्स, और डिफरेंस बोला है तो उसको इससे माइनस करना था, तो माइनस करके ये आएगा टू आवर्स। ठीक है, तो टू आवर्स देखिए कौन से ऑप्शन में होगा, डिफरेंस वाला टू आवर्स, बी ऑप्शन इसका करेक्ट था सेकंड वाले का। थर्ड क्वेश्चन आपको पूछा था maximum time is given in time table, सबसे ज़्यादा टाइम किसको मिला है। तो सबसे ज़्यादा टाइम हमने देखा किसको मिला है, सबसे ज़्यादा टाइम देखो एट आवर्स स्टडी को मिला है ना, बाकी सबको तो सिक्स फोर और सिक्स मिला था, तो स्टडी को सबसे ज़्यादा टाइम मिला है, यानी कि स्टडी को सबसे ज़्यादा टाइम मिला है, तो इसका आंसर आएगा स्टडिंग। सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। फोर्थ पार्ट पूछा था आपसे, which part of the whole day is given for studying and playing. Studying और प्लेइंग को कितना पार्ट मिला है, तो स्टडी और प्लेइंग को पहले आप जोड़ लो। स्टडी एट आवर्स, प्लेइंग कितना है फोर आवर, तो एट और फोर ट्वेल्व होते हैं, तो ट्वेल्व और पार्ट पूछा है तो ट्वेंटी फोर से इसको डिवाइड कर देना, क्योंकि टू ट्वेल्व आवर अगर इसको मिले हैं तो ट्वेंटी फोर से इसको डिवाइड करोगे तो ये पार्ट निकल जाएगा, तो वन बाई टू पार्ट मिला है दोनों को मिला के, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, इसका सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव था केस स्टडी क्वेश्चन का। How many hours will Ramandeep study in a week. एक वीक में वो कितना पढ़ता है, कितना घंटा पढ़ता है, तो पढ़ना एक घंटे, एक दिन में वो आठ घंटे पढ़ रहा था, है ना। एक दिन में अगर वो आठ घंटे पढ़ता है तो वीक में कितने डे होते हैं, सेवन डे होते हैं ना, तो seven into eight fifty six hours आ जाएगा इसका आंसर। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, बी ऑप्शन फिफ्टी सिक्स इसका करेक्ट होगा। सेकेंड केस स्टडी देखते हैं थर्ड क्वेश्चन की। आपको एक घर बोला है व्हाइट वॉश करना है, पेंटर ने लैडर लगाई कुछ ऐसे, ये वॉल है, ये लैडर है और ये ग्राउंड से डिस्टेंस है लैडर का। अब आपको ये वॉल की लेंथ थ्री मीटर तक दी हुई है और ये ग्राउंड से इसका डिस्टेंस फोर मीटर और लैडर की लेंथ आपको निकालनी है। अब आपको दिख रहा है ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है ना, क्योंकि ये एल बनाता है तो राइट एंगल ट्राइंगल तो होता है, वॉल ग्राउंड के साथ तो राइट एंगल ही बनाएगी ना। तो आपको पूछा है कि ये कैसा ट्राइंगल है, तो ये राइट एंगल ट्राइंगल है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। कैसा ट्राइंगल है ये, right angle, C option first question का। उसके बाद आपको इसकी लेंथ ऑफ लैडर निकालनी है। तो देखो लेंथ ऑफ लैडर कैसे निकलेगी, जब भी एक राइट एंगल ट्राइंगल होता है तो आपको पता है ना पाइथागोरस थ्योरम लगती है। क्या है पाइथागोरस थ्योरम, ये जो नाइन्टी के अपोजिट साइड है इसे हाइपोटेन्यूज कहते हैं। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर बराबर होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, है ना। तो यहाँ से हाइपोटेन्यूज जो है वो आपका, वो तो आपका लैडर है ना, तो लैडर का स्क्वायर की लैडर की लेंथ को एल मान लो, एल का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। परपेंडिकुलर थ्री था और बेस फोर था, तो थ्री का स्क्वायर नाइन आ जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आ जाएगा, नाइन और सिक्सटीन होते हैं ट्वेंटी फाइव। अगर ये एल स्क्वायर में है तो ट्वेंटी फाइव को भी स्क्वायर में बदलो, फाइव का स्क्वायर, तो स्क्वायर से स्क्वायर कट गया तो लेंथ आ जाएगी फाइव, यानी कि लैडर की लेंथ कितनी आ जाएगी फाइव मीटर। तो इसका आंसर देखिए कौन सा ऑप्शन होगा, ये आपका फाइव मीटर आ जाएगा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें क्या था, third question, if ladder is inclined at an angle forty degree with ground then the angle between ladder and wall. अगर लैडर एंगल कितना बनाएगी ग्राउंड के साथ फोर्टी, तो आपको लैडर और वॉल का एंगल पूछा था।
तो आपका लेडर का, ये लेडर है, लेडर का ग्राउंड के साथ एंगल दिया है 40 डिग्री और लेडर का वॉल के साथ ये वाला एंगल निकालने को कह रहे हैं। तो आपको ट्रायंगल की प्रॉपर्टी पता है ना, एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम 180 होता है, तो एंगल ए तो हमें निकालना है, एंगल सी हमें वॉल के साथ दिया हुआ है 40 और ये तो हमें पता ही 90 है, तो 90 और 40 को प्लस करो 130 और यहाँ लेके माइनस कर दो तो ये 50 डिग्री आ जाएगा। ठीक है, एंगल ए 50 डिग्री, तो इसका आंसर है हमारा 50 डिग्री, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। उसके बाद इसका फोर्थ पार्ट था, if two side of a right angle triangle are same the measurement of angle are. तो अगर एक right triangle, right angle triangle में दो साइडें सेम हो, देखो दो साइडें मतलब दो साइडें मीन्स ये वाली साइड इस साइड की, क्योंकि हाइपोटेन्यूज तो सबसे लंबी साइड है वो तो सेम हो नहीं सकती, तो ये, ये भी एक्स है ये भी एक्स है, तो सामने वाले एंगल भी क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे। तो मान लो ये वाई एंगल है तो ये भी वाई हो जाएगा। अब आपको पता है वाई वाई टू वाई और साथ में ये 90, तो ये मिला के अगर 180 है तो अकेला वाई कैसे आएगा, टू वाई नाइन्टी को वहाँ ले जाके माइनस कर देना और वाई कितना आ जाएगा 45, यानी कि ये भी 45 आएगा ये भी 45 आएगा और ये 90 तो है ही, है ना। तो यानी कि कौन सा ऑप्शन ठीक है, 90 45 45, डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, 90 45 45, डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number fifth, which of the following is true, कौन सा ऑप्शन इसमें से ट्रू है। तो देखो आपको पता है कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल है उसमें पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगती है, है ना। तो यहाँ पे 4 का स्क्वायर और 5 का स्क्वायर करके देखो, 4 का स्क्वायर 16 होता है, 5 का स्क्वायर 25 होता है, क्या इनको ऐड करके 9 का स्क्वायर 81 मिलेगा आपको? 16 और 25 को ऐड करके नहीं मिलेगा ना। ऐसी 5 का स्क्वायर 25, 5 का स्क्वायर 25, 50 हो गया, 50 क्या 10 होता है, नहीं होता है ना। तो आप लेफ्ट हैंड साइड को भी सॉल्व करो और राइट हैंड साइड को भी देखो। यहाँ पे 6 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर, यहाँ ना मुझे लग रहा है कुछ मिस्टेक है, 10 का स्क्वायर होना चाहिए, इसको 10 का स्क्वायर कर लेना। तो अगर ये 10 का स्क्वायर होगा तो यही वाला ट्रू होगा, क्योंकि 6 का स्क्वायर 36, 8 का स्क्वायर 64 प्लस करोगे तो 100 और यहाँ भी 10 का स्क्वायर 100 आ जाएगा, क्योंकि ये वाला तो फॉल्स है। 6 का स्क्वायर 36, 7 का स्क्वायर 49 प्लस करके 26 का स्क्वायर नहीं आएगा। तो यानी कि बी ऑप्शन में आपको हल्की सी मिसप्रिंट दिया हुआ है, 6 8 और 10 ये ना पाइथागोरन ट्रिपलेट बनाते हैं, तो यहाँ 10 का स्क्वायर होना चाहिए। तो अगर यहाँ पे 10 का स्क्वायर होगा, सी ऑप्शन, ये जो बी ऑप्शन है, अगर यहाँ पे 10 का स्क्वायर होगा तो तभी ये आंसर सही होगा ऑप्शन, नहीं तो कोई भी ऑप्शन जिनमें से सही नहीं था। तो यहाँ मिस्टेक कर रखा है, शायद मिसप्रिंट हो रखा है, यहाँ स्क्वायर लगा लेना, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा सेकेंड केस स्टडी भी खत्म होता है। आगे के सेक्शन बी सी को हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। तो अपना एग्ज़ाम मतलब बताना कितने क्वेश्चन अभी तक आपके ठीक है और कैसा गया आपका एग्ज़ाम, और इसका सेक्शन बी और सी को हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे सॉल्व। वीडियो को शेयर ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट पार्ट आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा।